यूपी में खनन गोटाले को लेकर चापे और पूर्वा मुख्यमंत्री अकले शियादव तक गोटाले की आज पहुँशने के बाद सफा और बसपा ने एक मंच से बीजेपी और मोधिस सरकार पर हमला बुला है। बीजेपी को पैर रखनी की जगन नहीं मिलेगी। हुआ है उसके लिए मुख्यमंत्री कैसे जिम्मेदार हैं। इसके अलावा सपा सांसा धर्मेत्र यादों ने यूपी में सीबियाई की कारवाई का मामला आज लोग सभा में भी उठाया। धर्मेत्र यादों ने कहा है कि चार्ट जनवरी को बसपा सुप्रीमों मायवती और सपा के राष्टी अध्यक्ष अकलेश यादों के बीच मुलाखात हुई थी। उसके बाद 5 जनवरी को सीबियाई के द्वारा यूपी में चापी की कारवाई की गई और एफायर दर्च कराई गई। इसलिए ये सब हो रहा है लेकिन इस देश में ऐसी तानाशा ही नहीं चलेगी।